माता वैश्नों देवी तेरे चर्नों में प्रणा माता वैश्नों देवी तेरे चर्नों में प्रणा हे त्रिकोट निवासनी पावन है तेरा धाम हे माता पावन है तेरा धाम आते हैं जो मनत लेकर मा तेरे दर्बार आते हैं जो मनत लेकर मा तेरे दर्बार उनको सारे ही कश्टों से देती हो उबार है माता देती हो आप उबार सिवा आपके कौन सुने इन भक्तों की पुकार ममत मई तुम ही माता जानता सब संसार है माता मुह मांगा मैया देती भक्तों को वरदानमा मुह मांगा मैया देती भक्तों को वरदान रंक को राजा बना दिया बांज को दी संतान आपने कोई पहाडो वाली कहे कोई शेरो वाली मां हर एक रूम में मां तुम हो भक्तों की रखवाली है माता भक्तों की रखवाली स्वर्ण मुकुट है शीश पर ओढ़ी चुन रिया लाल स्वर्ण मुकुट है शीश पर ओढ़ी चुन रिया लाल और सोला श्रिंगार की रूप है बड़ा कमाल मया का रूप है बड़ा कमाल गुफा बीच बैठी माता हो कर सिंग सवार भैरो करते निगरानी लांगुर पहरेदार आपके लांगुर पहरेदार लाल चुनरिया ध्वजानारिय भक्त भेट चड़ाए सकल बनोरत पूरे हूँ मां से बस ये चाहे भत मां से बस ये चाहे वो नर बड़ भागी होते जो दर्शन तेरे पाए मां दर्शन करने मोत्र से जनम सफल हो जाए मैया जनम सफल हो जाए आपके दर जो आते हैं लेकर अभिला शाह पूण आप ही करती हूँ भक्तों के मन की आशा मैया करती पूण है आशाह मन मंदिर में आपकी छवी जिसने भी बसाई जीवन में कभी आये ना कोई भी कठिनाई माटा आये ना कठिनाई सारे जग के माता तुम हम बालक नादान सारे जग की माता तुम हम बालक नादान सद वो थी उर भक्ती का देना मा वरदान है माता देना हमें वरदान आशा की तुम जोती हो जग है घोर अंधकार जिसने आपको नाब लिया हुआ वो भव से पार है माता उत्रा भव से पार दसो देशाओं में मैया आपका ही प्रताप जपते आपको नाम जो मिटे रोग संता है माता मिटे रोग संताप दुरगम काज तो आप ही सुगम बनाती हो अपनी कृपा की बारिश मा जब बरसाती हो ए मैया जब बरसाती हो जिन भक्तों के हिर दै में हो आपका दाती निवास जग बग जगती रहे सदा जोती ग्यान प्रकाश है माता जोती ग्यान प्रकाश तनमन को पावन कर दे ऐसा मातिरा नाम तनमन को पावन कर दे ऐसा मातिरा नाम चरन धूल है आपकी जैसे चारोधा है माता जैसे चारोधा तेरी दया के ही माता हम तो याचक है अक्यानी तो है हम पर तेरे उपासक है है माता तेरे उपासक है आठ पहर चौसट धड़ी जपते है तेरा नाम आठ पहर चौसट धड़ी जपते है तेरा नाम तेरे नाम से सुबहा हो तेरे नाम से शाम है मैया देना चर्णों में जगहा इतनी ही चाहत है माता देना चर्णों में जगहां इतनी ही चाहत है आपकी भक्ती से बढ़कर कोई ना दौलत है शक्ति स्वरूपा मैया तुम आदि भवानी हो जगदाती जब पालक हो जग कल्याणी हो है माता जग कल्याणी हो राजा रंक तेरे दर पर सब है एक सवान तीन लोक में कोई नहीं मैया आप समान ए मैया कोई ना तेरे समान ब्रम्हा विष्नु शिव शंकर भी तुमको शीष नवाए ब्रम्हा विष्नु शिव शंकर भी तुमको शीष नवाए बाँ देवतगन भी विपदा भे शरन आपकी आए माता शरन आपकी आए नारद शारद रशी मुनी करते हैं सिमरन मा वे दोर पुरानों में है महिमा वरनन ओ माता तेरी महिमा वरनन अपने भक्तों का सदा करती हो धार्मा अपने भक्तों का सदा करती हो धार्द दुर्जन दुष्टू का वैया आपकरे संहार है माता आपकरे संहार आपकी शक्ति के आगे सब है शक्ति ही में सर्व शक्ति मोल तुम्ही हम प्राणी है दी ओ माता हम प्राणी है दी भत्तों का हितकारी है आपका हर रूप भत्तों का हितकारी है आपका हर रूप गुफां में देखो विराज रही ये पिंडी सरूप है माता अदभुत है स्वरूप तीन पिंडियां आपकी बड़ी निराली है महसरस्वति महलक्ष्मी और महकाली है है मैया तुही महकाली है महकाली के नाम से शत्रू भी घब राएं लेकिन भक्तों पर सदा किरपाप बरसाएं माता किरपाप बरसाएं महलक्ष्मी के रूप में देती अनधन दान धन वैभव जो आए तो बढ़ता है सम्मान भक्तों का बढ़ता है सम्मान सरस्वती बन कर देती विद्यार वाणी मान सरस्वती बन कर देती विद्यार वाणी तब ही हर इत्म रूप में माता जग कल्याणी आप है माता जग कल्याणी अपने सारे भक्तों का कर ना मा उधार अपने सारे ही भक्तों का कर ना मा उधार आशा लेकर आते हैं जो भी तेरे दरबार है माता जो भी तेरे दरबार शर नागत है मा तेरी हंस राज रिल हन फोजी सुरेश भी करता है महिमा का वरनन हम आदी सकती मा वैशनों की कथा सुनाते हैं मा वैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कता सुनाते हैं ऐ पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का ऐ पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का तेता युग में बढ़े गया दैतियों का आत्या चार होने लगी थी विजैया धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की यादा आई सरस्वती लच्मी और काली मा तीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरू हात जोड बोली कन्या है माता बतलाओं मुझे बनाने का परियोजन क्या है जड़ा समझाओं सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवेश्ण रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का आई पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का तीनों माता बोली एक राजा रतना सागर कन्या रूप में लेलो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेस कमान किया राजा रतना सागर के घर जाके जन्म लिया त्रिकुटा और वैश्न भी उस कन्या का नाम पड़ा अदबुत कन्या जन्मी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यक्य हवन भी करता राजा और कभी करे सिकार खेल खेल में राजा ने कई पसु पच्छी दिये मार सोक में कई निर्दोस प्राणी मारे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडेगा सौक पिता का वैशन भी को तो रास नहीं आया क्यूं करते वद निर्दोसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर्जीवों को प्राण किस हक से फिर आप हो लेते इन जीवों की जान बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैशन धर्म का उस दिन से धर्ती पे जन्म हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैशन रूप में क्यूं माई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का दां यह बनते विगड़े का आं है पावन मा का दां यह बनते विगड़े का फिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझे को तप माता पिता को समझाया सुनकर वेटी के वचनों को माता हुई बेचै बिना तुम्हारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रहे घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भच्छी पसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझे को दे दो आशिरवार पर योजन इस धरती पर आने का मुझे है यार ना चाहते हुए मात पिता अज्या दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का मात पिता किया क्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने त्याग दिया छोड़े संसार के कां घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही राम राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हर साए क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझे को बतला बोली अरधागिनी रूप में मुझे को अपना ओ इस युग में पतनी मेरी सीता राम बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्न रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का बोले राम हे कन्या तुम्हारा तपना हो बेकार कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोतार फिर तुमको अरधांगीनी रूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरण होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट पर बत पर जाकर तब तक तुम वास करो भकतों का उद्धार करो दुष्टों का नास करो वहां वैश्णो देवी नाम से तुम जानी जाओगी सकल स्रिष्ट में है कन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकुटा को ये वर दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्णो रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सिरी राम के आँख्यां का मा पालन है करती वैश्णो देवी रूप में माता सब के दुख हरती स्रथा भावस जो भी आता है इनके दरबार सारे कश्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनों रूप में यहां बिराजे जग की रखवाली मात सारदा महालक्षमी और महाकाली जिन भगतों को होता वैश्णो माता पे विस्वार नहीं तूटने देती माता बेटों की कोईयां तभी तुदर सन करने भक्त लाखो आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बत लाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का कट्रा से कुछ ही दूरी पर हनसा लीक गां माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्रीधर ना माता के चर्णों में उसकी ऐसी लगी लगन छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पैरों को धोता करवाता भोजन उनको चाहे खुद भूखा सोता अतिनिर्धन हो कर भी सबका करता था सम्मा एक ही चिन्ता थी उसको ना थी कोई संता माता के चर्णों में नित अर्दास लगाते है पावन कथा सुनाते है मावे शुरूप में क्यों आई ये आम मतला दे है है पावन मा का धां यह बनते विग्डे का बक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवा भगती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खयाल क्यों नहीं देती दरसन मुझे को ये तो बतलाओ सच्चा दास तुम्हारा हूं मा मुझे को अपनाओ बोला सी से जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दरसन ना दोगी ना खाऊं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गए दरसन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते है पावे शुरूप में क्यूं आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहजाने करते प्रश्न इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेश की सारा गाउं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना न्योता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाउं आएगा अति निर्धन थे स्रीधर चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का ए जगजन नी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन पर इच्छा है मेरी मुझे को लगता है याज घर घर जा करनी मंत्रड वो सब को दे आया भैरोनात का डेरा भी था रस्ते में पाया हाथ जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भोजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कोडी नहीं है करसे भंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते है पावन कथा सुनाते है मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सुन स्रीधर की बात अचंभित भैरों बड़ा हुआ गोरखनाथ गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरखनाथ की देखे कौन है वो कन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्माथ अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरों और गोरखन अपने सब छेलों संग आए बने हचपन भोग देखके वो तो चकराएं कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं। पावन कथा सुनाते हैं। मावे शुरूप में क्यूँ माई ये हम मतलाते हैं, है पावन मां का धां यहां बनते बिगडे का। है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े गां देखा के एक कन्या सबको भोजन रहे खिला ना साधारन कन्या ये मन में संदे है हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े इंतहान है साधारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्नो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावै शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन माता धां यहां बनते विगड़े कां हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ज्यान पर अपने तप पे भी था भैरों को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पैर खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरों रहा था हैं गुफा के द्वार पे एक साधूने भैरों को समझाया लौट जवापिस भैरों वरना काल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरों ने उस साधू को दुदकारा क्या मुझको तुम नहीं जानते भैरों नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे अण जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का भैरो नात ने उस साधू की बात नहीं मानी हट करके घुस गया कुपा में वो भैरो अभिमानी माता कुँ आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया कहां गई वो कन्या भैरो होने लगा बेचै जब तक भेद नहीं जानूंगा आये न मुझे को चै त्रिकूट परवत की गुफा में बित्त मान थी मा कहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा छोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरो पाते है पावन कथा सुनाते है मा वैश्ण रूप में क्यों आई ये हम मतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का लांगुर वीर को फिर भैरो ने युद्ध के ली लल कारा कहां थे पीछे हटने वाले दिया चबाब करारा लेकिन लांगुर वीर में भैरो पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आ गई माता अश्ट भुजा धारी वध करने को भैरो का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरो नात का गिरा वो जाके दूर भैरो को अपनी गलती का फिर आबास हुआ किये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से पिंती करके वो माफी चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का करुडा मैं मात ने फिर भैरों को माफ किया भूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ किया हे भैरों ये तब तेरा यूं व्यर्थ न जये गा जो मेरे दरसन करेगा वो तेरे दर भी आएगा माने जाए मेरे दरसन तेरे विना धूरे मेरे बातेर दर पे आये तभी वो होंगे पूरे इसलिए जो भक्त वैशनों द्वार पे आते हैं माता के दर्सन कर भैरो मंदिर जाते हैं जोर जोर से जैकारा माता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन माता धां यहां बनते बिगड़े का है पावन माता धां यहां बनते बिगड़े का सपने में आकर माने स्रीधर को दिया वर्दा चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संता युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वंस करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्रीधर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गए पूरी अतिप्रैसन हुए तब से अब तक स्रीधर वंस ही करता मा की पूजा वैश्नों धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा होजी सुरेस और डियस पाल तुसीस जुकाते हैं होजी पावन कठा सुनाते हैं मावैश्नो रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विग्डेका है पावन मा काधा यहां बनते विगड़ेगा ओम जय लक्षमी माता जय जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता उमारमा ब्रम्हानी तुम ही जग माता सूर्य चंद्र माध्यावत सूर्य चंद्र माध्यावत नारत रिश गाता ओम जय लक्षमी माता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता दुर्गा रूप निरंजनी सुख संपति दाता जो कोई तुम को ध्यावत रिद्धि सिद्धि दन पाता ओम जय लक्षमी माता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता तुम पाताल निवासिनी तुम हो शुभदाता कर्म प्रभाव प्रकाशिनी भव निधि की त्राता ओम जय लक्षमी माता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता जिस घर में तुम रहती सब सद गुण आता सब संभव हो जाता मन नहीं घब राता ओम जय लक्षमी माता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता तुम बिन यग्य ना होते वस्त्र ना कोई पाता खान पान का वैभव सब तुम से आता ओम जय लक्षमी माता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता शुभ गुण मन्दिर सुन्दर शीरोद धी जाता रात्न चतुर दश तुम बिन रात्न चतुर दश तुम बिन कोई नहीं पाता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता महा लक्षमी जी की आरती जो कोई नर गाता पुर आनंद समाता पुर आनंद समाता पाप तर जाता ओम जय लक्षमी माता ओम जय लक्षमी माता तुम को निश दिन सेवत मैया जी को निश दिन सेवत हर विष्ण विधाता ओम जय लक्षमी माता इंद सुता विष्णू के क्यारी कमला सना मालच में न्यारी भगतों को धन धान है पाटे शीर के सागर मात विराजे वाम अंग विष्णू के साजे लाल हरा पर धान है पहने दज धारी सोने की देहने शीश पे सोने का है मुकुटा गले में धारे हार वो मुक्ता रूप चतुर भुज लागे प्यारा सारी शीश की विए न्यारा तो हाथन में कमल है था में धन के कलश से धन है पाटे जो दर पे जोली फैलाए जिसने हाथ को जोड के लिया लक्षमी का नाम उन भगतां को मिल जाता पल में मुक्ते धां भगतों का हित्मान सवारा आठ आठ अवतारों को धारा हर रूप में किरपां बाटे जाहों से चुन कीवा बाटे आदि लक्षमी बन कर आए महा लक्षमी यही कहलाए रिगुर्जिश की पूत्री क्यारी तक जदों पीमा उपकारी त्रीदेवों को प्रकट किया है कालिशार दारूप लिया है सब में प्राण मा भरने वाली जीवन की उत्पत्ती करती प्राणियों का रक्षन मा करती पोक्ष के फल को देने वाली जोलिया सब की भरने वाली जै जै आदि लक्षमी मा महा लक्षमी अबतार आपके ततम स्वरूप को नमन है सो सो वा दूचा रूप धन लक्षमी क्या रख धन और वैभव देने वारा विश्नु का करजा मा चुकाए धन से भरा कलश है उठाती भगतों पर धन धान लुटाती पार्थिक रूप से सबल वनाती धन सम्रिति की देवी मा धन धान बांटे लक्षमी मा आदि लक्षमी यही कहाए चरणों ने सब शीष लवाए वेद पुराणों ने महिमा गाई शिव ब्रह्मा ने जै जै बुलाई भगती का फल देने वाली धन लक्षमी का धार के दो जामा अवतार भगतों के हित आई मा भब से करने पाँ भोलो जै जै लक्षमी मा भोलो जै जै लक्षमी मा धन लक्षमी तेजा रूप है पावन मा का ये स्वरूप है अन धन के भणडार मभरते अन पूर्णा यह कहलाई अन स्वरूपा लक्षमी माई अन में मैया है विराजते अन के दली मा भाबत लाते जो अन को बरबाद है करता लक्षमी को नाराजव करता कुपित धन लक्षमी हो जाए जो अन का अपमान कराए जहां अन का आदर होता धान लक्षमी निवास है होता मा पसन हो अन धन देती ठन के मा भंदार है भरती ठान लक्षमी रूप की जग में जै जै कार अन का आदर जो करे भरती मा भंदा बोलो जै जै लक्षमी मा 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 चोथा रूप गज लक्षमी धारा गज पर आती हो असवारा गज के उपर कमल है साजे जल से गज आवान है करते मैया का सम्मान है करते अभिशेक हर बार है करते गज माता गुड़ मान है करते रूप चतुर भुझ है अति क्यारा कलश कमल हाथों में धारा अमरित कलश बेल को धारे गज लक्षमी करवारे गारे कृशी और उर्वरता देती राज को सम्मरे धीमा देती राज लक्षमी भी कहलाती भाप दाप संताप हराती गज लक्षमी मा कर रही सब का बेड़ा पार राज लक्षमी कर रही जन जन का ओधा बोलो जै जै लक्षमी मा बोलो जै जै लक्षमी मा संतान लक्षमी कातो पंचम रूप धरा मयाने अनुपम देवी भागवत महिमा गाए भाई आती जै कार लगाए पांजन को संतान मा देती खाली जोली मा भर देती गोद में बालक केलने लागे कंद मा तक रूक समान देवी भागवत ने यह मान गोद में है संतान बिठाए संतानों की रक्षा करती पेटी बेटों को योग्य बनाती घर में सुक सम्रिती लाती संतान लक्ष में देती बांजन को संतान पूत्र पूत्र का पा रही माताए बरदान बोलो जै जै लक्ष मी माँ वीरा लक्ष मी रूप जोधारा करती साहस का संचारा वीर भगत करते हैं पूजा योद में मैया विजय दिलाती आठ बुजाहत यार उठाती अस्त शास्त धारन मा करती भगतों वीर लक्ष मी माता खगत जनों की है सुखदाता अपने भगत की रक्षा करती सुखा की समरिधी देती कात्याईनी का रूप कहाती असुरों का वद करने वाली वीरा लक्ष मी है बलशानी वीरा लक्ष मी नाम से ओशक्ती संचार रण में जै होती जाहे ना हो भगत की हाँ बोलो जै जै लक्ष मी माँ विजय लक्ष मी माँ विजय लक्ष मी रूप सात्वा विजय की जो भी करता काम न विजय लक्ष मी को वो ज्याए जीवन में जिर्जे हो जाए अस्ट भुजा मा धारन करती अभैतमा वर्दान है देती कोट का चैरी होए मुकदमा संकट से मया ही छुडाए संकट पासन आने पाए जया लक्ष मी नाम को ज्याना मुहमाया जंचाल को काटे जीवन में उत्साह मपाटे काम न पूरन करने वाली जया लक्ष मी मात निराली जया कहो विजया कहो शद्धा से लो नाम जान लगा कर चरणों में कर लीजे पर नाम बोलो जय जय लक्ष मी माँ बोलो जय जय लक्ष मी माँ विद्या लक्ष मी रूप आठवा विद्यावान ये सब को बनाता प्रम चारणी जय सरूप है शिक्षा में हो सफलता पाना विद्या लक्ष मी ज्यान लगाना ज्यान कविधी भी हो जाए ज्यान बुद्ध के बल से पानी पर सिर्धी बल में पाजानी विद्या लक्ष मी ज्यान वढ़ाए ज्यान बान प्राणी हो जाए विद्या लक्ष मी किरपा करना ज्यान वान हम तो कर देना बुद्धी वल तुमसे ही पाए विद्या वानी सभी बन जाए वल बुद्धी और विद्या का मैया देती दान ज्यान वान भगता बने पाजाता वर्दान बोलो जै जै लक्ष मी मा बोलो जै जै लक्ष मी मा रूप अने को नाम तिहार हर रूप में दर्शन प्यार जो मैया का नाम पुकार सिंदु सुदा भव पार लगाना पगत करें बस यही कामना चर्णों में सब शेश नवाए मैया से वर्दान अपाए रिशी भिगू के पुत्री प्यारी विश्न वाम अंग रहने वारी रूप चतुर भुझ अती सुहाए भंत जनों की मन को पाए पारती और चालीसा गाए चंदन का दुम्ब तिलक लगाए समरिधी वर्दान को पाए मैया की जेकार लगाए जोलियों में भर देना मैया धन और धान आठ पहर चों सट घड़ करे तेरा गुणगाँ बोलो जै जै लक्ष्मी माँ बोलो जै जै लक्ष्मी माँ